कि है कि हेलो बच्छों कैसे हो मड़ौन अच्छे योंगे में जामेड आज भी क्लास 12 की Chemistry की Class लेने जा रहा हूँ इससे पहले मैं Primitive और Non-Primitive तक बता दिया था मैंने बताया था Primitive क्या होती है और Non-Primitive होती क्या है तो Primitive के मतलब होता है जो Particles मुझूद होते है क्यों वाल कॉल रहा है ये Primitive है इसको ये कहा होता है कॉलर पे मिलते है तो प्रिम्टी क्या होती है इस्ट मिलेंगे और एसे आपका क्या पुलेंगे सब्सक्राइब नान प्रिमिटी विडियो में कि तिन टैप्स के होते हैं क्या क्या होते हैं सब्सक्राइब करते हैं तो आज क्लास में चलते हैं तो आज हम इंट से क्लासिफाइड करते हैं प्रिते हैं तर्फियोर क्लोंगोनॆ चलते हैं फ्रेंद सेट ग९ॉवal खुंप्सक्राइब सब्सक्राइब सब्सक्राइब गएफल्द शक्राइब डिखाएब होते हैं तो झगाव पर सुर्ट पर निग दी हम पेहला क्यों जांती है क्यों में क्यों मिलता कर एक हो गया इस ताइब इस लेंद हो यह है यानि a की लंबाई बी की बराबर है और बी की लंबाई सी की बराबर है यानि a बराबर b b बराबर c a is equal to b b is equal to c ठीक है इसमें जो एंगल बनता है अलफा, अलफा इसकल टू, पीटा इसकल टू, गामा, बराबर 90 डिगरी, समझ में आ रहा है, अलफा इसकल टू, बीटा है, अलफा का इंगल बनेगा, जो अलफा का इंगल बनेगा, इसमें जो इंगल बनेगा, वो इंगल अलफा, बीटा, गामा, इसमें जो इंगल बनेगा यह भी 90 डिगरी हो यह भी 90 डिगरी बदा अल्फा बीटा और गामा जो गीक के बराबर होगा एक्जामपल किया है आपका एंसल है जिंक ब्रेंड है ठीक है पिर बारों बता रहे है पहला जो है क्यूबिक है तो हम इनर्ट सेल को क्लासिफाइड करते हैं आप अब बेसे साथ क्यों मिलते हैं क्लिक के एक दर्व कि बिर्द के बार्म दिश्यकित लिए हैहीं में सकते जो 15 बाज़ सबस्के उस प्रचाना जो अजनने में बेड़ा आइंगल जो है बीटा के बराबर और आज़ दूसरा भाण इसको प्रिमिटीव कहते हैं और जो आगला है। क्या बहुता है इसमें चारों मिलेंगे प्रिमेटीन बी ची आफंट इसी मतलब हैं इसमेंन इसलेंट होती है एक नमबा दी के बरावर नहीं होती है इनमें पर भी नहीं होती है इनमें ते बिटा होता है जो अलफा के अंगल होता हम वीडे के बरावर समाज में रहा है अलबा ब्राबर बीटा वह घामा समझना रहा है इस कि बराबर ब्राबर एक बराबर एक जो बराबर भी है और जो बी की लंबाई हो स्थी नहीं होती आ लेकिन एंगल बराबर होते हैं तीनों के इंगल नमबर दिख रहा है उपर सुरुआत करें पहला दूसरा तीसरा तीनों के बराबर है समझ में आ रहेंगे निए इस एक्जाम्पल क्या लेकिन के लिए और विए शुपर वेरियम सुल्फेट और पोटेशियम नाइटेट लेकिन अगल रहें जो है जो अलफा जो इंगल के बराबर है जो बिटा के बराबर ही यह जो बिटा आंगल है मैं जो और नेंटेट निए जबिए अधिक्गर समझ में आरा है को ठीक है अगला है ट्राइग ट्राइगोलन पर एक ही फॉर्म मिलते है प्रिमिटी इसमें क्या होती है इसमें क्या होते एक लंबाई बराबर और बी के बराबर नहीं होते हैं अगला है इसमें जो एक लंबाई बी की बराबर नहीं है और लंबाई इसके बराबर नहीं है इसमें जो अलफा बराबर गामा बराबर नहीं होता है लेकिन अलफा और गामा नहीं होता है जिए बीटर नहीं होता है अगला है ट्राइट है इसमें जो इंगल बनता है वो बिटर इंगल के बराबर नहीं होता है समझ में आραा इसमें चेंदे अ मागती है इसमें की नमाएर भी की लिए हिसने इसने के यह दिख लिस ए औरंच के स्मीश. बनाता है समझना आगे यह क्या कि आपके टाइप सब्सक्राइब है आंद बेसिस आफ क्या होगा अंद बेसिस आफ एड़ लेंद एंगल के हिसाब से इतने हो गए साथ टाइप से और इसको क्या बहुत है कि इतना मिले एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस गारा बा सब्सक्राइब सब्सक्राइब लें कि सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब कर किस तरह भी तर smith में कि पोलेंगे से फॉर्टीन और ॉर्परेंगे लिएस kia इसको आप चाट बनाए किताब में दिया है ठीक है इसको चाट बनाए और याद करिएगा इतने बार याद करें को इसमें बराबर नहीं होता है बराबर नहीं होता है समझे में ठीक है आज के लिए इतना है नेक्स वोडियो में ठीक है